Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की Pick A Card reading है और आज हमारा टॉपिक है how are they feeling about you right now. आपके पर्सन इस वक्त आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं। ये बिल्कुल टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। और रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, आप चाहे उनके साथ हैं, उनसे दूर हैं, सेपरेशन में हैं, सब लोगों के लिए ये रीडिंग ओपन है और हम देखेंगे कि आपके पार्टनर कैसा फील कर रहे हैं। सो, शुरुआत में मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताएंगे, इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच। आप सब लोगों ने मुझे जितना प्यार दिया है और सपोर्ट किया है, I truly deeply appreciate <clears throat> each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और आपके पास हमेशा की तरह तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर हमारे पास है पिंक बटरफ्लाई, ऑप्शन नंबर टू है हमारे पास ये पिंक बैग, ऑप्शन नंबर थ्री है हमारे पास ये पिंक स्टार। सो इनको मैं यहाँ पर रख देती हूँ। सो वन, टू एंड थ्री तीनों के टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में हैं, स्किप करके आप अपना आंसर देख सकते हैं। अगर आप दो देखना चाहते हैं, तीनों देखना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे आपकी इंटुइशन आपको गाइड करती है वैसे आप सिलेक्शन कर लीजिए। मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि पिंक बटरफ्लाई सेलेक्ट की है, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन इस वक्त आपके लिए क्या फील कर रहे हैं और इस कार्ड में आपका ओवरऑल मैसेज है। सो लेट्स सी, इसमें है डेथ। सो आई फील के <clears throat> आप लोगों ने, जिन लोगों ने ग्रुप वन सेलेक्ट किया है एंड अमेजिंगली आप लोगों ने बटरफ्लाई सेलेक्ट की विच इज़ अबाउट ट्रांसफॉर्मेशन, और ये जो डेथ कार्ड है ये भी ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बताता है, डेथ एंड रीबर्थ। सो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इट्स अ ब्रेकअप सिचुएशन, आप लोगों का ये कनेक्शन एंड हो चुका है और आप ये जानना चाह रहे हैं कि ये इंसान आपके लिए अब कैसा फील करते हैं। आप में से किसी के ये एक्स भी हो सकते हैं, बट किसी का हो सकता है कि रिसेंटली ब्रेकअप हुआ हुआ हो। सो बेसिकली ये इंसान ये सोच रहे हैं कि वो अपनी ज़िंदगी के एक बड़े मुश्किल फेज़ से गुजर रहे हैं और उनको ऐसा फील हो रहा है कि ये उनकी ट्रांसफॉर्मेशन का टाइम है। उनको कहीं ना कहीं ये फील हो रहा है कि मे बी आप लोगों का रिलेशनशिप हमेशा के लिए ख़त्म हो चुका है या फिर ये रिलेशनशिप ट्रांसफॉर्म हो रहा है। बट लेट्स सी कि ये कार्ड किस तरह से मैच करता है आपकी रीडिंग से। लेट्स सी आपके पर्सन की फीलिंग्स इस वक्त आपके लिए क्या हैं जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं, unki current feelings. Okay, so you see with the six of cups ये इंसान आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं आपको बहुत ज़्यादा। सो हो सकता है कि आपके पर्सन एक डॉग लवर हैं और उन्हें डॉग्स बहुत पसंद हैं। हो सकता है आपको बहुत पसंद हो। ये भी हो सकता है कि उनका डॉग जो है वो मर गया। We have Four of Swords, Knight of Wands, Four of Wands. So four four किसी के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। उनकी फीलिंग्स इस वक्त क्या हैं स्पिरिट, उनकी फीलिंग्स इस वक्त। ओके, एक कार्ड नीचे गिर गया। So we have Page of Pentacles. उनकी फीलिंग्स इस वक्त क्या हैं स्पिरिट, इस वक्त वो क्या फील कर रहे हैं। We have Knight of Swords. So I really feel कि इंसान बहुत ज़्यादा सोचने के बाद I really feel they want to talk, they want to communicate. Okay, Four of Wands को क्लैरिफाई किया है नाइन ऑफ कप्स ने, और बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास है टेन ऑफ वॉन्ड्स। सो यहाँ पे Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini and Libra, ये स्टार साइंस यहाँ पर बहुत स्ट्रांगली हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। स्टार साइंस को लेकर आपने ज़्यादा परेशान नहीं होना है। सो, क्या फील कर रहे हैं इस वक्त ये इंसान आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको याद कर रहे हैं। एंड I also feel कि जब आप लोग में भी पहली दफ़ा मिले थे या पहली दफ़ा आप लोगों ने इंटरेक्ट किया था, उस टाइम को वो बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। आप दोनों के दरमियान मेमोरीज़ को बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। And for sure I feel कि आप लोग साथ नहीं हैं जिन लोगों ने ग्रुप वन सेलेक्ट किया है। इसीलिए ये इंसान अपने पास्ट के बारे में, यानी आपके साथ जब वो थे उसके बारे में सोच रहे हैं और उनके दिल पे बहुत ज़्यादा बोझ है किसी बात का। ये इंसान बहुत ज़्यादा अपने दिल पर एक बोझ फील कर रहे हैं। उनको ऐसा फील हो रहा है कि जैसे उन्होंने सब कुछ खो दिया है, क्योंकि उन्हें ये फील हुआ था कि आप उनके लिए विश फुलफिलमेंट हैं। मतलब वो ये फील करते हैं कि you are all they ever wanted and they feel कि उन्होंने खो दिया है आपको, बट वो खोना नहीं चाहते हैं और वो फिर से सब कुछ ठीक कर देंगे, वो फिर से सब आ, आप कह लें कि चीज़ों को ठीक कर देंगे, फ़िक्स कर देंगे, जो कुछ भी ख़राब हुआ है, जो कुछ भी आप लोगों के दरमियान लॉस्ट हो गया है उसको फिर से फ़िक्स कर देंगे। I really feel कि आपको लेकर और इस कनेक्शन को लेकर ये इंसान फिर से एक्साइटेड दिखाई दे रहे हैं, फिर से उनके अंदर एक पैशन है इस कनेक्शन पर वर्क करने को लेकर, फिर से इस कनेक्शन के लिए ये इंसान मोटिवेटेड नज़र आ रहे हैं इन दो कार्ड्स के साथ। और फिर ये चारों कार्ड्स बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हैं। सो I feel के आपके पर्सन I do feel के ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं और इस ट्रांसफॉर्मेशन को आप बहुत ही समझ सकते हैं कि पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन है ये जो आपके पर्सन की ज़िंदगी में हो रही है। बेसिकली आपके पर्सन ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं और आप लोगों का रिलेशनशिप भी डीप होने वाला है। सो, इसलिए क्योंकि आपके पर्सन को रियलाइजेशन हो रही है कि वो इस कनेक्शन को ख़त्म नहीं करना चाहते हैं, they really want to communicate.
और जो स्पार्क आप लोगों के कनेक्शन में ख़त्म हो गया था वो स्पार्क वो फिर से फील करना शुरू हो गए हैं आपके लिए। दे रियली फील कि आप उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दे रियली फील कि आप उनकी विश हैं और वो अपनी इस विश को, इस हैप्पीनेस को ख़त्म नहीं करना चाहते हैं अपने हाथों से। I really feel कि ये इंसान बहुत इनकन्सिस्टेंट रहे हैं, इर्रेस्पॉन्सिबल रहे हैं इस कनेक्शन में और ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा दुख दिया है इस चीज़ ने और जो उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी कभी नहीं ली। सो I really feel कि उनको ये रियलाइजेशन भी हो रही है कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं, वो हर चीज़ ठीक करना चाहते हैं और वो कर सकते हैं। सो बेसिकली ये इंसान ये सोच रहे हैं कि अभी भी आप लोगों की सिचुएशन में बहुत ज़्यादा होप है एंड I feel कि ये इंसान बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटेड फील कर रहे हैं आपकी तरफ आने को लेकर और उनको ये फील हो रहा है कि वो बहुत कॉन्फिडेंट हैं और अगर वो चाहें तो वो सब कुछ ठीक कर सकते हैं, वो ये सोच रहे हैं। सो बेसिकली वो ये फील कर रहे थे कि मे बी ये कनेक्शन हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, लेकिन फिर बहुत ज़्यादा सोचने के बाद उनको ये रियलाइजेशन हुई है कि ये सारा कुछ उनके ऊपर डिपेंड करता है। अगर वो चाहें तो रिलेशनशिप को ठीक भी कर सकते हैं, ये उन्हीं के हाथ में है। उन्हीं के हाथ में था जब वो रिलेशनशिप को ख़राब कर रहे थे, अपने हाथों से ख़राब किया उन्होंने इस रिलेशनशिप को, और उन्हीं के हाथ में है कि वो इस रिलेशनशिप को ठीक भी कर सकते हैं और वो आपको खुश रख सकते हैं अगर वो चाहें। सो I do feel कि आपके पर्सन के दिल पर बहुत ज़्यादा बोझ है। हम इस टेन ऑफ वॉन्ड्स को क्लैरिफाई करते हैं कि ये क्या बोझ है आपके पर्सन के दिल पर। तो बहुत सारे आ गए। One card spirit, okay, eight of cups. ये भी हो सकता है कि आपने चूज़ किया उनसे वॉक अवे करना, आपने उनको बोला कि ये कनेक्शन अब मुझे बिल्कुल भी फुलफ़िल नहीं कर रहा है और पहले आप हमेशा जब भी लॉस्ट लोनली फील करते थे तो उनके पास आते थे और उनसे बात करने का आपका दिल करता था, बट अब काफ़ी टाइम से आपको ऐसा फील हो रहा है कि ये कनेक्शन आपको अब फुलफ़िल नहीं कर रहा, आप इमोशनली डिटैच हो गए। एंड I really feel कि आपके पर्सन को ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही है क्योंकि हमेशा आपने उन्हें अटेंशन दी है, टाइम दिया है और हमेशा आपने मतलब आप हमेशा उनके लिए अवेलेबल रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आपने जब से उनसे डिस्टेंस मेंटेन किया है, मे बी आपने उनको इग्नोर करना शुरू किया है या आप उनको गोस्ट कर रहे हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये चीज़ आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है क्योंकि उन्होंने आपका ये वाला रूप कभी नहीं देखा था और मुझे लगता है कि शायद ये नेसेसरी था कि आप उनके साथ इस तरह से बिहेव करें क्योंकि वो चेंज नहीं हो रहे थे, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे थे, वो लेवल अप नहीं हो रहे थे। सो I do feel कि आपके इस बिहेवियर से ये जो आप डिटैच हुए हैं इमोशनली उनसे, उनको तब रियलाइजेशन हुई है, उनको फील हो रहा है, उनको बहुत बुरा लग रहा है आपका उनको इग्नोर करना, उनसे बात ना करना। और ये इंसान आपसे बात करना चाहते हैं और बहुत जल्दी ये इंसान कम्युनिकेशन के साथ आपकी तरफ आ रहे हैं। लेट्स फाइंड आउट मोर कि ये इंसान और क्या फील कर रहे हैं।
फ्रेंड्स, आप लोगों ने अगर मुझे मेरे सेकंड चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा मेरे सेकंड चैनल का, और वहाँ पर एलिमेंट्स के हिसाब से रीडिंग्स आती हैं। बहुत जल्द वहाँ पर ज़ोडिएक साइंस के सेपरेट रीडिंग्स भी आया करेंगी। सो वो ज़ोडिएक साइंस के हिसाब से मैंने चैनल बनाया है, मिस्टिक 1111 चैनल का नाम है। So we have flirt and then we have past life relationship. So I do feel कि ये कोई ऐसे इंसान हैं ऑब्वियसली जिनके साथ आपकी हिस्ट्री है, काफ़ी ज़्यादा टाइम मेमोरीज़ आप लोगों ने बनाई है, काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट किया है एक दूसरे के ऊपर। ये कोई वन साइडेड सिचुएशन नहीं थी, बट हाँ मुझे ये लग रहा है कि आपके पर्सन ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली। और इस कार्ड पर लिखा है extend your light hearted energy to others. I do feel कि ये इंसान लाइट हार्टेड वे में चीज़ों को हील करना चाहते हैं, इस कनेक्शन को। आप आपसे बात करेंगे आ, बहुत लाइट हार्टेड वे में, वो आपसे फ़ाइट नहीं करना चाहते, वो आपसे कोई गिला नहीं करना चाहते, बिकॉज़ आपने जो भी किया आपने सही किया उस वक्त जो आपको करना चाहिए था। सो, ये आप में से कुछ लोगों के एक्स भी हो सकते हैं। शुरू में भी मैंने शायद आपको ये मैसेज दिया था जब डेथ कार्ड हम लोगों ने देखा था। सो, इस पर लिखा है you have known each other before. So ये वही इंसान है जिनके साथ आपकी एक हिस्ट्री है, आपने एक टाइम स्पेंड किया हुआ है। ये इंसान वापस आना चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में। सो दे रियली फील के आपके साथ वो बहुत एक, आप कह लें कि कनेक्शन ऐसा फील करते हैं कि जैसे वो आपको हमेशा से जानते हों, आपके साथ रेजोनेट करते हैं आपकी एनर्जी के साथ, आपकी मे बी कुछ बातें सिमिलर हैं, कुछ चीज़ें आप लोगों में कॉमन हैं, मे बी म्यूज़िक, फूड, बहुत सी चीज़ें आप लोगों में कॉमन हैं। एंड दे रियली फील के आपके साथ एक एक बहुत अच्छी एक कंपैटिबिलिटी, एक कंपेनियनशिप, दे रियली फील कि आपसे बस वो रेजोनेट बहुत ज़्यादा करते हैं। सो, आपकी कंपनी उनको बहुत पसंद है, आपके साथ रहना, आपसे बात करना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। So I really really feel कि ये इंसान आपसे बात करना चाहते हैं, हील करना चाहते हैं इस कनेक्शन को, एंड बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं। सो लेट्स सी मोर, ये इंसान क्या फील कर रहे हैं इस वक्त। हमारे पास एक एक्स्ट्रा कार्ड आ गया है। So we have stay in shallow waters, sometimes superficial is enough. So maybe अभी वो खुलकर सामने नहीं आना चाहते हैं, मे बी खुलकर बात नहीं करना चाहते, maybe they need to give some more time to this situation. Your inner world is safe. Maybe वो थोड़ा सा अभी और सोचना चाहते हैं या इस प्रोसेस में हैं। जितनी भी बातें मैंने आपसे कही हैं मे बी वो ये सारी अभी फील कर रहे हैं, अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं। Protect your home, take care of your sacred spaces. So इन तीन कार्ड्स को देखते हुए आई रियली रियली फील कि इस वक्त आपके पर्सन बहुत ज़्यादा ख़ुद को उन्होंने आइसोलेट किया हुआ है, but not in a negative sense, in a sense कि वो विजडम गेन कर रहे हैं सारी सिचुएशन से, ख़ुद को अकेला रख के, ख़ुद को खामोश रख के, मतलब अपने अंदर की आवाज़ को सुनने की कोशिश कर रहे हैं, वाइजली चीज़ों को सोचने समझने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो आगे वाइजली चल सकें। Basically protect your home, your inner world is safe, stay in shallow waters. I really feel कि ये इंसान uh, लड़ना नहीं चाह रहे हैं, काम रखना चाह रहे हैं चीज़ों को। एंड I do feel कि उन्होंने बहुत ज़्यादा सोचा है आप लोगों की सिचुएशन के ऊपर। मे बी आपको ये उम्मीद बिल्कुल नहीं थी कि ये इंसान इतना इंटेंसली सोचेंगे इस कनेक्शन के ऊपर, सीरियस होकर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे या इतना डीपली सोचेंगे। उन्होंने बहुत सोचा है एंड I feel कि ये इंसान अभी ख़ुद को प्रिपेयर कर रहे हैं कि वो आपसे बात करें, आपको कन्फ्रंट करें और जो भी आपके कंसर्न्स हैं उसके ऊपर बात करें और आपके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप बना सकें। उनकी ये पूरी कोशिश है। सो I really feel कि ये इंसान बहुत इस वक्त विद इन जा रहे हैं, डीप डीप क्वेश्चंस कर रहे हैं अपने आप से and they really find, they really want to you know come to their own conclusions. I feel कुछ चीज़ों के बारे में वो ख़ुद से ही रियलाइज़ करेंगे और कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए I feel कि वो ऑलरेडी अभी बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, कुछ लोगों के लिए I feel कि वो कंक्लूजन पर आ चुके हैं और किसी भी वक्त आपसे कम्युनिकेट कर सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी है। और मुझे ये भी लग रहा है कि बिल्कुल होप आपके पर्सन ने खोई नहीं है। They still feel कि अभी भी आपकी सिचुएशन में होप है एंड they feel कि वो सब कुछ ठीक कर लेंगे, वो कॉन्फिडेंट हैं, वो सब कुछ ठीक कर लेंगे इस कनेक्शन में and they won't let you go. So अब हम आपके लेटर्स और नंबर्स देखेंगे, साथ येस एंड नो होगा। Let's find out कि हमारे पास क्या आता है। इसमें आपका या आपके पार्टनर का पूरा नाम या नेम इनिशियल्स आ सकते हैं, life path number, house number. So let's start with your yes and no. So maybe stay in shallow waters, वो अभी तक बहुत ही ज़्यादा सुपरफिशियल तरह से आपके साथ कांटेक्ट कर रहे थे, डीपर लेवल पर कभी उन्होंने आपके साथ कम्युनिकेट नहीं किया because आपके पर्सन बहुत ज़्यादा ओपन नहीं होना चाहते थे इमोशनली, कभी भी किसी के साथ भी अनकंफर्टेबल फील करते थे। बट I do feel के may be this is something जो आपके कनेक्शन में एक प्रॉब्लम था कि वो आ, आपको ऐसा महसूस होता था बहुत सरफेस लेवल का कनेक्शन आपके साथ उन्होंने रखा हुआ है, बट मे बी अब वो आपके साथ एक डीपर लेवल पर कनेक्शन बनाएंगे, आपका कनेक्शन ग्रो करेगा। मे बी आपको हमेशा उनसे ये गिला था कि आप कभी भी दिल की बात नहीं बताते हैं, आप हमेशा चीज़ें छुपा छुपा कर रखते हैं क्योंकि आपने मुझे कभी अपना नहीं समझा है। सो I feel कि ये इंसान आपके साथ एक डीप कनेक्शन बनाएंगे, मतलब बहुत जल्द आप लोगों का कनेक्शन डीप होगा। और यही मैसेज मैं पिक करी थी शुरू में भी जब डेथ कार्ड हमने देखा था। So we have no way, your answer is a no. L, सो, uh, फिर जो हमारे पास कार्ड आया ये वाला, प्रोटेक्ट योर होम, आप यूँ समझ लीजिए कि मे बी उनको सेफ़ फील नहीं होता, uh, बहुत ज़्यादा डीपर लेवल पर कम्युनिकेट करके उनको, मतलब ये एक डिफेंस मैकेनिज़्म होता है ना, सबकॉन्शियस लेवल पर इंसान नहीं अपनी डीपर फीलिंग्स, अपने आइडियाज़ शेयर करता बिकॉज़ उसे डर होता है कि पता नहीं उसको मैनिपुलेट किया जाएगा या उसको एक्सप्लॉइट किया जाएगा। फॉर वट एवर रीज़न इंसान कहीं ना कहीं अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहा होता है इस तरह से करके, और इस तरह फिर वो अपने कनेक्शंस को ख़राब कर रहा होता है। सो ये डिफेंस मैकेनिज़्म टाइम के साथ डेवलप होता है उसके अंदर, अपने एक्सपीरियंसेस से और अपने एनवायरनमेंट से, किसी ट्रॉमा से। तो इस वजह से शायद आपके पर्सन कनेक्ट नहीं करते हैं डीपर लेवल पर और कम्युनिकेट नहीं करते हैं जो उनके दिल में होता है, और कम्युनिकेट नहीं करते हैं जो भी उनके ट्रॉमाज हैं, whatever. So I do feel कि ये इंसान um, ये रियलाइज़ कर रहे हैं कि आपके साथ ओपन होने से उनको कोई नुकसान नहीं है, वो कम्युनिकेट कर सकते हैं। आई फील कि ये एक चीज़ वो सीख रहे हैं, वो इस प्रोसेस में हैं। एंड आई फील कि अगर आप थोड़ा उनको कंफर्टेबल स्पेस एक देंगे तो वो ज़रूर आपके साथ कम्युनिकेट करेंगे। सो ये आपकी रीडिंग थी और ये आपके <clears throat> लेटर्स और नंबर्स हैं। देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। अगर आपके लिए ये रीडिंग हेल्पफुल रही मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि ये पिंक बैग सेलेक्ट किया है, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि इस वक्त आपके पर्सन आपके लिए क्या फील कर रहे हैं। सो इस कार्ड में आपका ओवरऑल मैसेज है, देखते हैं इसमें क्या है। वी हैव स्ट्रेंथ, इसका नंबर एट है और ये लियो कार्ड है। सो हो सकता है आप लिटरली किसी लियो से डील कर रहे हैं। सो स्ट्रेंथ, मे बी आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील कर रहे हैं या वो स्ट्रॉन्ग होना चाहते हैं। मे बी दे फील के जब आप उनके साथ होते हैं तो वो बहुत स्ट्रॉन्ग और मोटिवेटेड फील करते हैं, आपके साथ एक डीप बॉन्ड फील करते हैं। मे बी दे फील के they love you unconditionally. This is, आप कह लें कि this is an unconditional love and connection. Let's find out more, ये इंसान आपके लिए क्या फील कर रहे हैं इस वक्त जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा ग्रुप टू के लिए, उनके पर्सन क्या फील कर रहे हैं इस वक्त। Okay, so we have king of wands, ये भी फायर एनर्जी है, एरीज, और उसके पीछे भी हमें एक लायन नज़र आ रहा है। सो लियो वाइब्स, बट ज़रूरी नहीं है। And then we have seven of pentacles. आपकी तरफ ये इंसान बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड फील कर रहे हैं।
We have Eight of Wands, yes. Passion, they really want to communicate, maybe travel, the Hermit. And then Seven of Swords, maybe वो अपना ये पैशन, अपनी फीलिंग्स आपसे हाइड कर रहे हैं इस वक्त। वाओ, मे बी ये इंसान आपके साथ रीयूनाइट होना चाहते हैं with the Two of Cups, theirfeelings spirit. ये इंसान आपके साथ यूनियन चाहते हैं, I feel. What are they feeling? How are they feeling? Five of Wands. One more card, spirit. दो कार्ड्स आ गए हमारे पास, the Tower and Queen of Pentacles. So bottom of the deck पर हमारे पास नाइन ऑफ वॉन्ड्स है। सो ये इंसान में भी इस वक्त बहुत ज़्यादा गार्डेड हैं या आप गार्डेड हुए हुए हैं। सो किंग ऑफ पेंटिकल्स है उससे भी नीचे। सो आई डू फील कि ये इंसान ऐसे सोचते हैं कि आप उनका परफेक्ट मैच हैं, ये लव बहुत ज़्यादा म्यूचुअल है, बट इस वक्त आप लोग एक स्ट्रगल से गुजर रहे हैं और ये स्ट्रगल आप दोनों के दरमियान है। मुझे कोई एक्सटर्नल फैक्टर नज़र नहीं आ रहा है। आई जस्ट फील कि it's all about you and your person. Maybe आपने खुद को उनसे डिटैच किया हुआ है या फॉर वट एवर रीज़न वो आपसे डिटैच हुए हुए हैं, but at the same time they want you and they don't want you. This is a very interesting message. So यहाँ पर Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius and Scorpio, ये स्टार साइंस यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो आई डू फील कि बहुत अनएक्सपेक्टेड आप लोगों का कोई आर्ग्यूमेंट, कोई फाइट हुई है या कुछ ऐसा हुआ है आप लोगों के दरमियान जो बहुत बस अनएक्सपेक्टेड था और बहुत ही सडन था, बहुत सडन कोई इवेंट कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है जिसके बाद एकदम से आपके पर्सन लॉस्ट हो गए, अपने एक शेल में चले गए। आई रियली फील कि ये इंसान इस वक्त अपने एक शेल में है, they are missing you terribly, but वो आपको बताना भी नहीं चाह रहे हैं और एक स्ट्रगल है, बहुत ज़्यादा गार्डेड हुए हुए हैं ये इंसान, या फिर आपने उनके इस बिहेवियर की वजह से अपने आप को भी उनसे डिटैच कर लिया है और आप भी उनसे कम्युनिकेट नहीं कर रहे हैं। तो एक तरह से ये सारी सिचुएशन जो है ये बहुत टॉर्चर कर रही है आपको भी और आपके पार्टनर को भी। जैसे उनको बहुत ज़्यादा आपकी नीड फील हो रही है, they really want to connect, they really want to be with you, hold your hand, आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे शेयर करना चाहते हैं जो वो फील कर रहे हैं इस वक्त, मतलब बहुत लॉस्ट। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आपके पर्सन की ज़िंदगी में कुछ हुआ है रिसेंटली, uh, आप कह सकते हैं कि उनकी जॉब पर कोई इशू चल रहा है, मे बी फैमिली में कोई इशू चल रहा है, तो वो एकदम से बहुत लॉस्ट फील कर रहे हैं और मुझे लग रहा है कि उन्होंने आपसे ये बात भी शेयर नहीं की है और आपके साथ वो वियर्ड बिहेव करना शुरू हो गए जो भी उनकी लाइफ में हुआ आपको उन्होंने नहीं बताया और आपको समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये इंसान इस तरह से बिहेव क्यों कर रहे हैं।
और आपने ये सोचा कि ये तो मेरे साथ नाइंसाफ़ी है कि मैंने तो कुछ भी किया नहीं है, तो ये इंसान मेरे साथ ऐसे बिहेव क्यों करें, और आपने ख़ुद को डिटैच कर लिया। तो फिर एक खामोश, एक कोल्ड वॉर आप लोगों के दरमियान शुरू हो गई, या यूँ कह लें कि एक ऑकवर्ड साइलेंस क्रिएट हो गई और अब आप दोनों को समझ नहीं आ रहा कि इस साइलेंस को कौन तोड़े। तो कुछ लोगों के लिए मुझे ये सिचुएशन लग रही है, सुपर स्पेसिफिक मैसेजेस हैं, बट I really feel ये इंसान आपसे बात करना चाहते हैं, जैसे चाह कर भी नहीं कर पा रहे हैं कि क्या कहें, वर्ड्स नहीं हैं, बहुत लॉस्ट हैं ये इंसान और बहुत गार्डेड हैं। दिल करता है उनका बात करने का, बट वो फिर एकदम से अपने आप को रोक लेते हैं कि मैं इसको क्या बोलूँ या मैं इसको क्या कहूँ। इस तरह से वो चुप हो जाते हैं और कुछ भी आपसे नहीं कहते हैं। So they really want to meet you. I really feel कि उनका बहुत दिल कर रहा है कि वो आपसे मिलें, आपसे बात करें, और वो सोच रहे हैं जब लास्ट टाइम आप लोग मिले थे उस टाइम को भी याद करें। बट I feel कि ये इंसान अपनी क्यूरोसिटी, अपना पैशन, अपना प्यार आपसे छुपा रहे हैं इस वक्त। Really are hiding theirfeelings, obviously इसलिए भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं। सो, ये इंसान ऑब्वियसली आप आपसे प्यार करते हैं, they have a lot of feelings, romantic feelings, but इस वक्त कोई ना कोई चैलेंज है जिससे आप लोग गुज़र रहे हो, और इस वक्त ये इंसान बहुत ज़्यादा, आप ये कह सकते हैं कि <clears throat> बहुत ज़्यादा परेशान हैं और कन्फ्लिक्ट है इनके जहन में बहुत ज़्यादा, और उनको समझ में नहीं आ रहा कि वो किस तरह से इस सिचुएशन को हैंडल करें। बेसिकली कुछ आप लोगों के दरमियान सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो गई है कि आपके पर्सन को समझ में नहीं आ रहा है कि वो इसको हैंडल कैसे करें, जैसे उनके कंट्रोल से बाहर हो चुकी है सिचुएशन, इस तरह से वो फील कर रहे हैं। So let's find out more कि ये इंसान इस वक्त आपके लिए और क्या फील कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने अगर मुझे मेरे सेकंड चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा मेरे सेकंड चैनल का, मिस्टिक 1111 सेकंड चैनल का नाम है। सो लेट्स सी इस वक्त आपके पर्सन और क्या फील करें। So they really appreciate you, इसमें कोई शक नहीं है, और उनको अच्छा लगता है जब आप अपनी केयर कर रहे होते हैं और जब आप अपने आप को नंबर वन पे रखते हैं तो उनको अच्छा लगता है। इस तरह आप और ज़्यादा ग्रेसफुल और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं उनको, उन्हें अच्छा लगता है जब भी आप अपने आप को चूज़ करते हैं। उन्हें कभी बुरा नहीं लगा जब आपने अपने आप को चूज़ किया। और ये इंसान इस तरह से देखते हैं और इनको इंडिपेंडेंट लोग अच्छे लगते हैं, और वो ख़ुद भी ये समझते हैं कि हर इंसान की अपनी एक इंडिविजुअल ज़िंदगी है और पहचान है। तो उनको बड़ा अच्छा लगता है जब आप अपने ऊपर वर्क करते हैं, अपना, अपने आप को संवारते हैं, अपनी ज़िंदगी को अच्छा रखते हैं, तो उनको अच्छा लगता है जब आप खुश होते हैं genuinely. So it is safe for you to love. And then we have soulmate. Yes, so this is your soulmate. Absolutely, मैं आपको शुरू में ही कह रही थी, ये इंसान ये सोचते हैं कि आप उनके डिवाइन काउंटर पार्ट हैं, you are the best and आप दोनों परफेक्ट मैच हैं एक दूसरे का, क्योंकि हमने ये देखिए किंग ऑफ पेंटिकल्स भी देखा है नीचे। तो दे रियली फील कि आप दोनों बहुत ज़्यादा कंपेटेबल हैं, आप दोनों सोलमेट्स हैं। एंड आई ऑल्सो फील कि उन्होंने शायद आपसे कभी बोला भी होगा कि you are my soulmate.
एंड दे रियली फील कि आप उनकी एक सेफ़ प्लेस हैं, आप उनकी हैप्पी प्लेस हैं and this is this is a safe connection जहाँ पर वो ओपन हो सकते हैं। मतलब कहीं ना कहीं डीप डाउन वो ऐसा फील करते हैं कि आप उन्हें हमेशा अंडरस्टैंड करेंगे और यही वो अनकंडीशनल लव वाली वाइब है जो हमें स्ट्रेंथ कार्ड में शुरू में नज़र आई थी और इसके ऊपर ये एक इन्फिनिटी सिंबल है। सो दे रियली फील कि ये एक कनेक्शन बहुत डीप है और बहुत लॉन्ग टर्म चलने वाला है। <clears throat> ये कोई शॉर्ट टर्म कनेक्शन या ये कोई फ्लर्ट कोई ऐसी चीज़ नहीं है। सो ये इंसान ये समझते हैं कि मतलब आप उन्हें हमेशा अंडरस्टैंड करेंगे, अगर अभी भी कुछ चल रहा है कहीं ना कहीं डीप डाउन आप अंडरस्टैंड कर लेंगे। एंड दे रियली फील कि वो आपके साथ ओपन भी हो सकते हैं, वो आपके साथ लड़ भी सकते हैं, मतलब they can be themselves around you, उन्हें फेक नहीं करना पड़ेगा कभी भी आपके साथ। So this is a safe connection and इस पर लिखा है open your heart to give and receive the highest energy of all. So I do feel कि ये इंसान आपके लिए बहुत ज़्यादा ओपन है, उनका दिल आपके लिए बहुत ज़्यादा ओपन है to give and receive love, they are open. But uh, हो सकता है कि किसी चैलेंज से वो गुजर रहे हैं जिसकी वजह से आपकी तरफ अभी तक आए नहीं हैं या कुछ चैलेंजेस चल रहे हैं आप लोगों के इस कनेक्शन में। So let's find out more. अब मुझे एक बड़ा interesting message out of nowhere ये भी किसी के लिए आ रहा है कि मे बी आप लोगों की सिचुएशन में कोई और है, आपके पर्सन के कोई फ्रेंड या कोई जो उनके पास आपके बारे में कोई बात कर रहा है, जैसे भड़काना होता है किसी को किसी के बारे में गलत, ऐसे लगता है जैसे लोग उनके इर्द गिर्द उनको बड़ा गलत मशवरा देते हैं या उनके इर्द गिर्द जो लोग हैं जिनके अपने रिलेशनशिप्स में अच्छे एक्सपीरियंसेस नहीं हैं वो आपके पर्सन से शेयर करते हैं और उन्हें भी डाउट में डालते हैं, उन्हें भी आ, आप कह लें कि कहते हैं कि देखो तुम सोच समझ के रिलेशनशिप रखना, ऐसे किया करो, अपने पार्टनर को कंट्रोल करने की कोशिश किया करो या ऐसे या वैसे किया करो, तो भी आपके पर्सन के सबकॉन्शियस में वो चीज़ें बैठती हैं, चाहे वो कॉन्शियसली उन पर अमल नहीं करते होंगे, बात नहीं मानते होंगे, बट उनके इर्द गिर्द कुछ लोग हैं जो उनको मिसगाइड करते रहते हैं या अपने नेगेटिव एक्सपीरियंसेस उनके ऊपर प्रोजेक्ट करते हैं, अपने फियर्स आपके पर्सन के ऊपर। ये बड़ा इंटरेस्टिंग मैसेज है। सो इस पर लिखा है team work makes the dream work with work with others to accomplish greatness. So I really feel कि आपके पर्सन ये महसूस करते हैं कि आप एक बहुत अच्छी टीम बन सकते हैं अगर आप दोनों मिलकर कोई बिज़नेस करें, कोई काम करें तो भी, और वैसे भी आप दोनों बहुत ज़्यादा कंपैटिबल हैं बिकॉज़ आप दोनों सोलमेट हैं, वो ये समझते हैं। एंड uh, आप इस कनेक्शन uh, को कामयाब कर सकते हैं दोनों मिलकर। सो, इस पर लिखा हुआ है stop chasing, attract what you desire. So maybe आपने अब चेज़ करना छोड़ दिया है अपने पार्टनर को और मे बी वो आपसे शुरू से यही बोलते थे कि मुझे चेज़ मत करो, मे बी उन्होंने ख़ुद से आपसे बोला ये कि देखो मुझे चेज़ मत किया करो और अपने ड्रीम्स को चेज़ करो और जस्ट नो कि हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, एक दूसरे के साथ लॉयल हैं और हम दोनों ने एक दूसरे को चेज़ नहीं करना है, राइट? सो, आपने चेज़ करना छोड़ दिया है, कहीं ना कहीं ये चीज़ उनको पिंच करती है, क्योंकि you know कि कोई कितना ही अच्छा इंसान क्यों ना हो, हर इंसान को अच्छा लगता है कि अगर कोई उसको चेज़ कर रहा हो, डीप डाउन हर इंसान को अच्छा लगता है कि कोई उसको चेज़ कर रहा है। तो थोड़ा सा ये चीज़ पिंच उनको कर रही है कि आप चेज़ नहीं कर रहे हो, बट they like this कि आप अपने ऊपर वर्क कर रहे हो और अपनी ज़िंदगी पर अगर आप काम कर रहे हैं, आप अपने आप को अच्छे से कैरी कर रहे हैं, खुश हैं आप अपनी लाइफ में, उनको अच्छा लगता है। सो दे रियली वांट कि आप दोनों का रिकन्सिलिएशन हो जाए, जिनका इस वक्त ब्रेकअप चल रहा है with this card. I think ये थ्री ऑफ पेंटिकल्स है। This is about partnership, right? And ये रिकन्सिलिएशन भी हो सकता है, फिर ये टू ऑफ कप्स भी रिकन्सिलिएशन का भी इंडिकेशन हो सकता है। अगर रिकन्सिलिएशन वाली बात नहीं है, हो सकता है वही बात जो मैं पहले करी थी कि आपके पर्सन की लाइफ में कुछ और चल रहा है जिसकी वजह से वो थोड़े से टेंस हैं आजकल, तो ये वाला फेज़ गुजर जाएगा और वापस आप लोगों का कनेक्शन पहले जैसा हो जाएगा। तो ये फेज़ ख़त्म होने वाला है। सो बेसिकली मैसेज ये आ रहा है कि ये एक फ़ेज़ ऐसा चल रहा है आप लोगों का और आपके पर्सन के जहन में ये नहीं है कि वो ये कनेक्शन ख़त्म कर रहे हैं या कुछ ख़त्म हो रहा है आप लोगों के दरमियान। सिर्फ़ और सिर्फ ये एक फ़ेज़ है जो कि बड़ा मुश्किल और चैलेंजिंग है आपके लिए, बिकॉज़ आपके पर्सन बहुत अजीब बिहेव कर रहे हैं, लॉस्ट हैं क्योंकि वो, बट चीज़ें ठीक हो जाएंगी और हो रही हैं और ये इंसान आगे भी इस कनेक्शन के ऊपर इन्वेस्ट करना चाहते हैं। सो आई रियली फील कि इंसान महसूस करते हैं कि वो आपके साथ समटाइम्स अनफेयर हो जाते हैं, केओस लेकर आ रहे हैं वो आपकी ज़िंदगी में, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए, उनको आपके पीस की वजह बनना चाहिए। तो ये चीज़ उनको रियलाइज़ होती है, वो सोचते हैं, but they also think and feel, यानी अभी वो ये भी फील कर रहे हैं कि कभी कभार ज़िंदगी में चैलेंजिंग फेजेस आ जाते हैं। सो, हमारा कनेक्शन इतना मज़बूत है कि ये आ, इस इस टाइम को you know गुजार लेंगे हम किसी भी तरह से। We will pass the test of time, right? तो हम मुश्किल वक्त काट लेंगे, हमारी अंडरस्टैंडिंग इस हद तक है, आपके पर्सन को एक तरह से ये मान है। सो, मैं आ, आपके पर्सन की वकालत नहीं कर रही हूँ, जो एनर्जी मैं पिक कर रही हूँ मैं सिर्फ वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ऑब्वियसली ये मैसेजेस उन्हीं के लिए हैं जो रेजोनेट कर रहे हैं इन मैसेजेस से। अगर आपकी सिचुएशन कुछ और है, यानी टॉक्सिक सिचुएशन से अगर आप डील कर रहे हैं तो वो एक अलग बात है, बट ये मैसेजेस उन्हीं के लिए हैं जिनसे रेजोनेट कर रहे हैं। सो, शुरू करते हैं आपके येस एंड नो क्वेश्चन से। ये हमेशा हो जाता है स्टक। ओके, सो हमारे पास आ गया है eleven eleven, V P nine nine Q number six M B B Then we have U E eight eight four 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 E T I three three A one one P. So ask a friend आपका आंसर आया है V six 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 W. Then we have R Z eight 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 Z eleven eleven M K. Next is number eight four F A S. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं और आंसर आपका आया है आस्क ए फ्रेंड। सो ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि ये स्टार सेलेक्ट किया था, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि इस वक्त आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो इस कार्ड में आपका ओवरऑल मैसेज है। सो लेट्स फाइंड आउट कि इस कार्ड में क्या है। And we have page of cups. So बड़ी स्वीट लविंग फीलिंग्स हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इट्स अ न्यू कनेक्शन, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि uh, एक साल हुआ है, बट कुछ लोगों के लिए आई फील कि आपके पर्सन के दिल में बड़ी स्वीट फीलिंग्स हैं आपके लिए एंड मे बी आपके पर्सन आपसे किसी बात पर अपोलोजाइज़ करना चाहते हैं। कुछ ना कुछ गिल्ट है, uh, कुछ ना कुछ वो ऑफ़र करना चाहते हैं आपको, apology in a very sweet way. So let's find out कि आपके पर्सन की फीलिंग्स क्या हैं। So they really want to flirt, they really want to talk, आपके साथ प्लेफुल होना चाहते हैं, लाइट हार्टेड एनर्जी एक्सटेंड करना चाहते हैं आपकी तरफ। लेट्स सी आपके पर्सन इस वक्त कैसा फील कर रहे हैं आपके लिए राइट नाउ। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा, उनकी करंट फीलिंग्स इस वक्त उनकी फीलिंग्स क्या हैं। ग्रुप थ्री के लिए उनकी फीलिंग्स, ग्रुप थ्री के लिए उनके पर्सन की feelings. We have seven of wands. So maybe आप में से कुछ लोग मेडिटेट कर रहे हैं। We have five of pentacles to relax, आप मेडिटेट कर रहे हैं। Three of pentacles, the star. Wow, आपने स्टार सेलेक्ट किया और आपका द स्टार कार्ड आ गया है। सो हो सकता है कि आप में से कुछ लोग uh, किसी की सोशल मीडिया प्रेजेंस है, मे बी आप में से किसी की बहुत अच्छी आवाज़ है, कोई सिंगर हो सकता है, मे बी आपके बहुत से फॉलोअर्स हैं, कोई इन्फ्लुएंसर हो सकता है, टिकटॉकर हो सकता है। But there is something about you which is Unique, the sun card. So ये इंसान I feel के काफ़ी इनसिक्योर हैं आपको लेकर, यानी दे फील के मे बी आप उनसे दूर जा रहे हैं या दूर जा सकते हैं, मे बी <clears throat> आप दोनों। Okay, we have five of wands, one more card. Oops, ये तो बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं। ओके, ये हमें रखने पड़ेंगे। We have ace of swords, the magician. यहाँ पर लीब्रा, एक्वेरियस बहुत स्ट्रॉन्ग है, Gemini, seven of swords and the lovers. इसके अलावा यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी स्ट्रांगली है। So bottom of the deck पर हमारे पास द फूल कार्ड है, <clears throat> which is about something new, starting starting something new, a fresh new start, a new adventure. So looking at this card, आप भी ये बता सकते हैं कि it's a very very intense connection, very intense emotions, feelings, यानी एनर्जी बहुत फ्रेश है, आप दोनों एक दूसरे को फील uh, कर रहे हैं, होल्ड uh, ऑन कर रहे हैं, the way she is holding his hair, right? It's very intense. I really feel कि आपने भी बहुत टाइटली होल्ड ऑन किया हुआ है इस कनेक्शन पर और उन्होंने भी, एंड I really feel कि there is nothing to let go of, right? कुछ ऐसा हुआ नहीं है कि आप इस कनेक्शन को छोड़ें या ख़त्म करें, बट कहीं ना कहीं कोई इनसिक्योरिटी है आपके पर्सन के दिलो दिमाग में कि जैसे वो आपको खो देंगे and they really need to fight for you now. There is something they really feel कि उनको थोड़ा एफर्ट डालना पड़ेगी इस कनेक्शन के अंदर। Maybe that's what you want, maybe कुछ आपने ऐसा किया है कि अब उनको ये रियलाइजेशन हो रही है कि इस कनेक्शन में रहने के लिए उन्हें आपको अर्न करना पड़ेगा, यानी आपका ट्रस्ट अर्न करना पड़ेगा, आपके लिए कोई एफर्ट करनी पड़ेगी। मे बी उन्होंने पहले एफर्ट की नहीं कभी आपके लिए, तो उन्हें करनी पड़ेगी। मे बी उन्हें आपके साथ ऑनेस्ट होना पड़ेगा, आपके साथ क्लियर ओपन कम्युनिकेशन करनी पड़ेगी। मे बी हमेशा से एक कम्युनिकेशन गैप रहा है आप लोगों के दरमियान। नंबर सेवन किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, नंबर फाइव। सो हो सकता है कि आप दोनों में कोई फ़ाइट हुई थी, कोई कम्युनिकेशन ऐसी हुई थी कि जो बहुत हर्टफुल थी और अब आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि मुझे ये चीज़ें नहीं कहनी चाहिए थी और इन बातों की वजह से आप लोगों के दरमियान लड़ाई हुई और उसके बाद आपने ये डिसाइड किया कि जब तक आपके पर्सन एफर्ट नहीं करेंगे, हार्ड वर्क नहीं करेंगे, इस कनेक्शन के लिए फ़ाइट नहीं करेंगे, तब तक ये कनेक्शन ठीक नहीं होगा, हील नहीं होगा। सो बेसिकली जो बॉल है वो आपके पर्सन की कोर्ट में आपने फेंक दिया है और आप अब वेट कर रहे हो कि उनकी तरफ से कनेक्शन को हील किया जाए या कोई एफर्ट की जाए। ये बड़े पावरफुल कार्ड्स हैं, बड़ी पावरफुल एनर्जी है, आप कोई पावरफुल चेंज एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस कनेक्शन में। सो ये इंसान आपके साथ कनेक्टेड हैं थ्रू आउट द डे।
सारा दिन आप एक दूसरे की एनर्जी फील कर सकते हैं। आप दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। हो सकता है कि आपके दिल में भी कहीं ना कहीं थोड़ी इनसिक्योरिटीज़ चल रही हैं कि ये इंसान मेरी ज़िंदगी से हमेशा के लिए अगर चला जाए या चली जाए, तो आप दोनों इस वक्त इनसिक्योर हैं एक दूसरे को लेकर और आप दोनों एक फ्रेश न्यू स्टार्ट चाहते हैं। और आई जस्ट फील कि आप दोनों एक दूसरे को you know um, बड़ा टफ टाइम दे रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। I feel I also feel कि मे बी आप सिग्नल का वेट कर रहे हैं अपने पार्टनर की तरफ से, या वो आपकी तरफ से किसी सिग्नल का वेट कर रहे हैं, ग्रीन सिग्नल का। इनको देख के मुझे सिग्नल्स याद आते हैं। तो मे बी आप वेट कर रहे हैं कि वो कोई आपको जेस्चर दें पॉजिटिव, फिर आप आगे बढ़ें, और वो भी शायद यही इंतज़ार कर रहे हैं कि आप कोई पॉजिटिव जेस्चर देंगे तो फिर वो आगे बढ़ेंगे। सो आई जस्ट फील कि ये एक स्ट्रगल आप लोगों के दरमियान चल रही है। आप दोनों एक दूसरे को मे बी सबक सिखाना चाह रहे हैं या एक दूसरे को टफ टाइम देना चाह रहे हैं, कुछ इस तरह की चीज़ है। सो आई डू फील कि आप दोनों बहुत इन्वेस्टेड हैं इस कनेक्शन में। It's a very intense connection, deep connection. So आपके पर्सन बहुत ही ज़्यादा पैशनेटली भी आपके बारे में सोच रहे हैं, इंटीमेट होना चाहते हैं, जैसे कि इस कार्ड में देखा और फिर इससे भी मैं आपको बता रही थी फ्लर्ट करना चाहते हैं, लाइट हार्टेड एनर्जी एक्सटेंड करना चाहते हैं। और जो इशू आप लोगों के दरमियान बना, मे बी वो ये चाहते हैं कि उस इशू के ऊपर आप लोग बात ना करें। सो इस वक्त ये इंसान आपकी पिक्चर्स को देख रहे हैं, मुझे ये भी लग रहा है। और अगर तो आपके मैसेजेस हैं उनके पास, वीडियोस हैं, वो देख रहे हैं, बार बार आपके मैसेजेस को पढ़ रहे हैं। So this person is thinking about you a lot, I feel. ये इंसान बहुत सोच रहे हैं आपके बारे में। सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने अगर मुझे मेरे सेकंड चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, मिस्टिक 1111 सेकंड चैनल का नाम है। सो, वहाँ पर ज़ोडिएक साइंस के हिसाब से रीडिंग्स होती हैं। अभी तो एलिमेंट्स के हिसाब से हो रही हैं और Pick A Card रीडिंग्स आती हैं सिर्फ। सो, जब टेन के फैमिली हमारी वहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी तो सेपरेट ज़ोडिएक साइंस के हिसाब से भी रीडिंग्स आया करेंगी। So we have stay optimistic about your love life. Oh wow, we have playfulness to recapture romance, allow your inner youthful spirit of fun to shine. मैं आपको कह रही थी ना कि वो आपके साथ प्लेफुल होना चाहते हैं, लाइट हार्टेड एनर्जी एक्सटेंड करना चाहते हैं, रोमांटिक होना चाहते हैं एंड पैशन। यही बात मैं आपको काफ़ी देर से कर रही थी। सो, आपके पर्सन काफ़ी हद तक पॉजिटिव हैं इस कनेक्शन के बारे में। Positive thinking and faith will bring you romance. So अगर आप पॉजिटिव रहेंगे तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। मे बी आप कुछ सॉलिड चाहते हैं या मे बी आप सिर्फ ये चाहते हैं कि कनेक्शन ठीक हो जाए, पहले वाला पैशन स्पार्क रिन्यू हो जाए, ज़रा आप हैप्पी हो जाएं, जॉय लौट आए इस कनेक्शन की, हैप्पीनेस सब वापस आ जाए, एनर्जी, तो वो चीज़ें हो रही हैं। ये इंसान लाना चाहते हैं इस कनेक्शन में हैप्पीनेस वापस। सो आई रियली फील कि इंसान आपके साथ और मेमोरीज़ बनाना चाहते हैं और एक अच्छा टाइम आपके साथ स्पेंड करना चाहते हैं। So let's find out more ये इंसान और क्या फील कर रहे हैं। सो दे रियली फील कि आप, आपने बड़ा कुछ ऑफ़र किया है उन्हें इस कनेक्शन में, बड़ा प्यार, बड़ा जॉय, हैप्पीनेस सब लेकर आए हैं आप इस कनेक्शन में, उनकी ज़िंदगी में। और वो ये फील करते हैं कि वो आपके साथ बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, आपके बिना वो खुश नहीं होते हैं। So they really want to fight for this connection, but इस वक्त आप दोनों आई फील के एक दूसरे को थोड़ा टफ टाइम दे रहे हैं। We have using all your senses, specially your sixth sense. So I do feel कि इंसान अपनी इंटुइशन से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, आप भी। और इसके ऊपर लिखा है conscious filtering, what are you consuming. So I do feel कि ये इंसान माइंडफुल होने की कोशिश कर रहे हैं कि वो क्या कंज्यूम कर रहे हैं, यानी कि सोशल मीडिया के हवाले से अगर हम देखें और लोगों के हवाले से देखें कि लोग उनके माइंड में क्या फीड कर रहे हैं। फिर जो सोशल मीडिया है उनका, यानी कि अगर तो वो फेसबुक और इंस्टाग्राम इस तरह से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यूज़ करते हैं तो वहाँ पर क्या अपने माइंड में फीड कर रहे हैं, इस हवाले से वो काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं कि मुझे पॉजिटिव चेंजेस लाइफ के अंदर लेकर आनी चाहिए और मेरी फीड में क्या चीज़ चल रही है, क्या हो रहा है, मुझे इस बारे में माइंडफुल होना चाहिए। सो ये चीज़ें सारी आपके पर्सन सोच रहे हैं and they are trying to I feel के listen to their intuition. So ये इंसान आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहते हैं, बट मे बी ये इंसान थोड़ा सा टाइम देना चाहते हैं इस सिचुएशन को, क्योंकि जैसा मैंने आपसे कहा कि आप दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए पॉसिबिलिटी है कि ये इंसान आपसे अपोलोजाइज़ कर लेंगे, लाइट हार्टेड एनर्जी आ रही है आपके इस कनेक्शन में, बट कुछ लोगों के लिए I just feel कि थोड़ा आपके पर्सन ना मैनिपुलेट कर रहे हैं सिचुएशन को, थोड़ा उनकी कोशिश ये है कि आप खुद ही ठीक हो जाएं, लेकिन अगर आप खुद ही ठीक नहीं हुए, आपने खुद से इनिशिएट ना किया, चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश ना की, तो फिर ये इंसान अल्टीमेटली चीज़ों को खुद ठीक कर लेंगे, इनिशिएट ज़रूर कर लेंगे, बेसिकली ये नज़र आ रहा है। लेकिन पहली <clears throat> उनकी कोशिश थोड़ी सी ये है कि वो इस सारी सिचुएशन को मैनिपुलेट करें। So not in a bad sense, मुझे ये नहीं लग रहा कि ये कोई बुरे इंसान है या उनकी इंटेंशन बुरी है इसके पीछे। इंटेंशन तो यही है ना कि आप दोनों एक हो जाएं, ठीक हो जाएं एक दूसरे के साथ, लाइट हार्टेड एनर्जी हो, राइट। बट दे वांट कि आप ठीक कर लें पहले सिचुएशन को। सो, अब हम देखते हैं आपका येस एंड नो क्वेश्चन, और ये हमेशा स्टक हो जाता है। Okay, so we have eight eight eight, C W eleven eleven, next is B, Y two two two. Next is number six, number ten, Y W nine nine, and then we have Y W, so this is M, and then I Y number two, Z P, ask a friend आपका आंसर आ गया है। C E M I H Y six six seven seven seven. Next is T Q D, then we have P L N I K seven N T. So आपका आंसर आया है आस्क ए फ्रेंड, और ये है आपके लेटर्स और नंबर्स। आप वीडियो को पॉज करके देख लीजिए कैसे आपसे रेजोनेट करते हैं। और ये थी आपकी रीडिंग। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। सो मेरी आप सब लोगों के लिए ढेर सारी दुआ है, आप अपनी लाइफ में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी लाइफ में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.